Hello everyone, welcome back to the channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे Google Form को बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, वो भी ज़ीरो टेक्निकल नॉलेज के साथ। आपको कोई भी कोडिंग या टेक्निकल नॉलेज होने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इस वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि कैसे आप Google Form को क्रिएट कर सकते हैं, Google Form के थ्रू आप लोगों से डेटा कलेक्ट कर सकते हैं और उस डेटा को कैसे व्यू कर सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना, और जो भी इसके टाइम स्टैम्प है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको Google Form को एक्सेस करने के लिए करना क्या होगा, आपको आना है गूगल पर और लिखना है Google Forms. Google Forms जैसे ही आप लिखेंगे, जो फर्स्ट लिंक आएगा उसको आपको इग्नोर करना है और नीचे जाके Google Forms पे साइन इन करना है। docs dot google dot com slash forms, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे इस तरह की स्क्रीन पर। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर हमने एक फॉर्म बनाया हुआ है, लेकिन आपको अगर पहली बार आप आ रहे हैं इस वेबसाइट पर तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्ट अ न्यू फॉर्म। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको क्विकली समझा देता हूँ कि Google Form क्या होता है और ये किस काम में आता है। Google Form बेसिकली एक फ्री टूल है गूगल का, जिसकी मदद से आप एक फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, एक कुछ जिसमें आपके कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं, लोग उसका आंसर देंगे और जो भी डेटा लोग फिल करेंगे और फिल करके सबमिट करेंगे उस फॉर्म को, तो वो सारा डेटा आपके पास रिसीव होगा। तो इस पर्पस के लिए जो है वो Google Form free of cost है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जब हम एक नया Google Form बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ पर बहुत सारे पहले से बने हुए टेम्पलेट्स आपको मिलते हैं अलग-अलग पर्पस के लिए। और अगर आप और देखना चाहते हैं तो टेम्पलेट लाइब्रेरी पर या टेम्पलेट गैलरी पर क्लिक कीजिए। ये देखिए, contact form, RSVP, party invite, T shirt sign up, event registration. अगर आप कोई इवेंट करवा रहे हैं ऑनलाइन ऑफलाइन और उसके registration के लिए आपको एक फॉर्म बनाना है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप ये वाला टेम्पलेट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद contact form, find a time, यानी अगर आप अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं, आपके यूज़र्स अगर आपसे मिलने के लिए अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं तो आप ये वाला form book you know use कर सकते हैं। देन अगेन ये सारी चीज़ें हैं। तो हम यहाँ पर चूज़ करते हैं सबसे फर्स्ट कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इस स्क्रीन पर, जहां पर आपको पहले से बने बनाए कुछ क्वेश्चंस और उनके फील्ड्स मिलेंगे। देखिए यहां पर जैसे ही हमने क्लिक किया हम आ चुके हैं इस स्क्रीन पर, जहां पर लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, फॉर्म डिस्क्रिप्शन अगर आप कुछ डालना चाहते हैं, the name, email, address, phone number, comments. अब आप मन अपने अकॉर्डिंग, अपनी नीड के अकॉर्डिंग जो फील्ड्स हैं उनको ऐड भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ। हमारा पर्पस जो है वो ये है कि हम ऐसा फॉर्म बनाना चाहते हैं जिसमें यूज़र का नाम, उनका ईमेल आईडी, उनका एड्रेस, फ़ोन नंबर और एक क्वेश्चन होगा जिसका वो आंसर करेंगे। तो ये पांच फील्ड्स हम बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम नाम चेंज करेंगे। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन की हम जगह हम लिख सकते हैं एंटर योर डिटेल्स, या जो भी आप लिखना चाहें, जो भी आपका पर्पस है। उसके बाद फॉर्म का जो डिस्क्रिप्शन है वो आप दे सकते हैं, hi if you want to get in touch with us email email us on, कुछ इस तरह से। यानी ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको क्या लिखना है। एक बार आपने फॉर्म का नाम और डिस्क्रिप्शन एंटर कर लिया है, उसके बाद आप आ जाइए नीचे, जहां पर आप देख सकते हैं जो फर्स्ट फील्ड है वो है नेम। तो आप इसको या तो एडिट करके आप ये लिख सकते हैं एंटर योर फुल नेम, यानी यूज़र जो है वो अपना फुल नेम डालेंगे। और आप चाहते हैं कि ये जो फील्ड है ये कंपलसरी हो, इसका मतलब यूज़र इसको फिल किए बिना आगे नहीं बढ़ सकता और फॉर्म को सबमिट नहीं कर सकता। तो उसके लिए आपको सिर्फ ये नीचे जो बटन है रिक्वायर्ड, इसको ऑन करके रखना है। तो अभी फुल नेम हम रिक्वायर्ड रखना चाहते हैं, यानी कंपलसरी रखना चाहते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं। अगर आप इस यहाँ पर और देखेंगे short answer, paragraph, multiple choice, इनका मीनिंग क्या होता है दोस्तों, ये मीनिंग क्या है मैं आपको एक डिटेल वीडियो में अलग से समझाऊंगा। ये बहुत ही क्विक वीडियो है जिसमें हम सिर्फ एक कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाना सीख रहे हैं। तो शॉर्ट आंसर का मतलब है एक छोटा आंसर, फुल नेम एक लाइन का ही होगा ज़्यादा से ज़्यादा, तो शॉर्ट आंसर रखते हैं। उसके बाद ईमेल आईडी, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं enter your email ID, email ID. उसके बाद देखिए यहाँ पर शॉर्ट आंसर दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए टेक्स्ट, टेक्स्ट फॉर्मेट रहेगा, ईमेल रहेगा और प्लीज़ एंटर वैलिड, यानी अगर उसने सही फॉर्मेट नहीं डाला, सही ईमेल एड्रेस नहीं डाला तो उसको एक एरर मिलेगी और ये भी एक रिक्वायर्ड फील्ड है। इसी तरह से हम जल्दी से इसको फिनिश करते हैं। तो यहाँ पर ईमेल के बाद एड्रेस बिल्कुल हमें चाहिए, लेकिन हमें इसे ऑर्डर चेंज करना है। तो एड्रेस को हम चाहते हैं फ़ोन नंबर के नीचे आए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर सिक्स डॉट्स, यहाँ पे सिक्स डॉट्स दिख रहे हैं, इनको क्लिक करके और इसको ड्रैग करके नीचे ड्रॉप कर दीजिए। तो यानी ये फ़ोन नंबर का जो फील्ड है वो ऊपर आ गया है और एड्रेस का जो फील्ड है वो नीचे आ गया है। फ़ोन नंबर में अगेन हम यहाँ पर लिखते हैं enter your mobile number, mobile number, और इसको भी हम कर देते हैं रिक्वायर्ड, शॉर्ट आंसर रहेगा। उसके बाद एड्रेस, एड्रेस को भी लॉन्ग, अच्छा एड्रेस को आपको लॉन्ग आंसर रखना है क्योंकि एड्रेस बड़ा हो सकता है, तो एड्रेस को हमने लॉन्ग आंसर रखा। और एक क्वेश्चन यहाँ पे हम डालते हैं, तो इस पर हम लिखते हैं what is your age group, for example हम एक क्वेश्चन डाल रहे हैं यहाँ पर और इसको हम कंपलसरी बना रहे हैं। अब यहाँ पे हम ऑप्शंस देना चाहते हैं यूज़र को कि वो कोई तीन चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन चूज़ कर सके। तो यहाँ पे पैराग्राफ की जगह आप क्लिक कीजिए मल्टीपल चॉइस, मल्टीपल चॉइस में ऑप्शन जो फर्स्ट है, ऑप्शन फर्स्ट हम डाल सकते हैं बिलो 18, देन दूसरा ऑप्शन ऐड कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ऐड करने के लिए फ्रॉम 18 टू फोर्टी और एक थर्ड ऑप्शन डाल सकते हैं अबव फोर्टी। तो ये तीन ऑप्शन हैं, तीनों में से किसी एक को यूज़र को चूज़ करना है और ये भी हम कंपलसरी रखना चाहते हैं। जैसे ही आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाए, सारे फील्ड्स आपने बना लिए हैं, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर एक कुछ डिज़ाइन या कुछ बैकग्राउंड आपको दिख रहा है यहाँ पर, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। इसको चेंज करने के लिए करना क्या है, आपको इस बटन पर क्लिक करना है जिसका नाम है कस्टमाइज थीम। इस पर आप क्लिक कीजिए। यहाँ से आप या तो ये जो पार्ट है जिसको हम हेडर बोलते हैं, इसमें आप इमेज अपलोड कर सकते हैं, कोई कलर चूज़ कर सकते हैं, या फिर जो फॉन्ट का स्टाइल है वो भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो हम हेडर में एक इमेज चूज़ करते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट आपको कुछ इमेजेस प्रोवाइड की जाती हैं, आप अपनी खुद की इमेज भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर लेट सपोज हमने कुछ इस तरह की जो इमेज है इसको यूज़ किया, तो क्लिक कीजिए और इंसर्ट पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे, अब देखिए यहाँ पर जो इमेज है वो चेंज हो गई है, अब एक नई इमेज आ गई, तो फॉर्म थोड़ा और अच्छा लुक वाइज दिखने लग गया है। इसके बाद हमें बाकी करने की ज़रूरत नहीं है। फॉन्ट स्टाइल जो है आप देखिए कुछ अलग अलग आपको फॉन्ट्स के ऑप्शन मिल रहे हैं, कुछ अलग अलग यहाँ पे फॉन्ट्स के ऑप्शन मिल रहे हैं। बेसिक अगर आप इसको चेंज करेंगे, देखिए फॉन्ट चेंज हो रहा है, और फॉर्मल करेंगे तो इस तरह से हो जाएगा, और ये रखेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। तो आप अपना डिसाइड कीजिए कि किस पर्पज़ के लिए आप यूज़ कर रहे हैं। बेसिक हर पर्पज़ के लिए चलता है। अब इसके बाद ये हो चुका है हमारा फॉर्म क्रिएट। अब इसको यूज़ करना है या किसी को लिंक भेजना है तो कैसे करेंगे, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए सेंड, और यहाँ से आप अपना या तो डायरेक्ट ईमेल कर सकते हैं या इसका लिंक लेना है तो सेकंड ऑप्शन को क्लिक कीजिए ईमेल पर, सॉरी लिंक पर, और यहाँ देखिए लिंक आ गया। लेकिन ये बहुत बड़ा लिंक है। यूजुअली अगर आप इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ एक नए टैब में पेस्ट करता हूँ तो आप ये देखेंगे कि बहुत बड़ा लिंक है। ये देखिए बहुत बड़ा लिंक है। तो इस लिंक को इतना बड़ा नहीं करना, तो नीचे एक ऑप्शन है शॉर्टन द यूआरएल, तो इसको क्लिक करेंगे तो बहुत छोटा लिंक हो जाएगा। तो आप इजीली पढ़ भी सकते हैं, इजीली अगर इसको याद रखना है तो वो भी रख सकते हैं। तो यहाँ से इसको राइट क्लिक करके कॉपी कर लीजिए, इसको क्लोज कर दीजिए। अब आप किसी को भी व्हाट्सएप के थ्रू या किसी भी मीडियम के थ्रू आप इसे भेज सकते हैं, और जब भी कोई इसे एंटर करेगा एज अ यूज़र, मैं आपको एक इनकॉग्निटो विंडो में दिखाता हूँ, एज अ यूज़र जब इसको कोई ऑन करेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से कुछ दिखाई देगा यूज़र के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखिए यहाँ पर दिखा रहा है sign in to sign in to continue, इसका मतलब है कि पहले साइन इन करना पड़ेगा। तो ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं होती है क्योंकि हर यूज़र इतना आपका जो है वो टेक टेकी नहीं हो सकता है, टेक फ्रेंडली नहीं हो सकता। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ये जो ऑप्शन है इसको रिमूव करने के लिए आपको क्या करना है, आपको आना है सेटिंग्स में और ये जो लिमिट वन रिस्पॉन्स है इसको हटा देना है और सेव कर देना है, राइट। अब आप लिंक चेंज करने की जरूरत नहीं, लिंक सेम रहेगा। इसको मैं रीलोड कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे वो एरर हट गई है, एरर मतलब वो कंपल्शन हट गई है। अब एज ए यूज़र फटाफट हम फॉर्म फिल करते हैं, तो यहाँ पर हम एज ए डेमो यूज़र डाल देते हैं सारी चीज़ें।
एड्रेस भी हम अपना एज अ डेमो डाल देते हैं और एक ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं लाइक दिस एंड सबमिट। जैसे आप सबमिट करेंगे, thanks for submitting your contact information. अब ये इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ दिखेगी, यानी जो एडमिन है उसको कहाँ दिखेगी, देखिए जैसे ही कोई भी फॉर्म सबमिट होता है तो यहाँ पर आपको रिस्पॉन्सेज करके एक टैब दिखेगा, जिसके अंदर अब ये दिखा रहा है कि एक रिस्पॉन्स आया है, मतलब एक बार फॉर्म सबमिट हुआ है। यहाँ पर उसकी डिटेल्स हैं, नेम यूज़र का, यूज़र की email ID, number, address and question का आंसर। अब ये हुआ एक तरीका, लेकिन अगर आपको एक शीट में देखना है, एक्सेल शीट में इसको देखना है, तो आपको करना सिर्फ इतना है कि यहाँ पर जो आइकन है Google Spreadsheet का, इसको क्लिक करना है और क्रिएट अ न्यू स्प्रेडशीट, एक नई एक्सेल शीट या गूगल शीट बन जाएगी आपके पास, जिसके अंदर ही सारा डेटा दिखाई देगा। तो इस पर क्रिएट पे क्लिक कीजिए। अब देखिए थोड़ा वेट कीजिए, अब एक नई गूगल शीट क्रिएट हो रही है जो कि आपके गूगल ड्राइव से ही लिंक होगी, आपके ईमेल आईडी से ही लिंक होगी। ये देखिए, अब जैसे जैसे यूज़र फॉर्म फिल करते जाएंगे वैसे वैसे जो डेटा है वो आपको एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में इस शीट में दिखता जाएगा। तो ये बहुत इजी तरीका है डेटा को देखने का, एनालाइज करने का। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना कि कैसे आप Google Form को क्रिएट कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं, जो भी रिस्पॉन्सेज आपके पास आ रहे हैं, यूज़र आपके फॉर्म को फिल कर रहे हैं, उनका डेटा आप कैसे देख सकते हैं। तो इसकी मदद, और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपने देखा मैंने कहीं भी कोई भी अमाउंट पे नहीं किया है, ये बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री है, सिर्फ आपको अपनी एक जीमेल आईडी की रिक्वायरमेंट है। तो दोस्तों ये था एक क्विक वीडियो। इस पे अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, मैं each and every setting Google form के आपको समझाऊंगा, इन डेप्थ समझाऊंगा और वो वीडियो आपके लिए भी बहुत जल्द लेकर आऊंगा। मिलता हूं आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.